नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मैट्रिक परीक्षा 2024 के मूल पंजीयन कार्ड में त्रुटि सुधार करे इस दिन तक। Bihar में बढ़ रहे सड़क हादसे में आएगी कमी। 18 सितंबर को Bihar में यहां लगेगा रोजगार मेला। BPSC टीआरई पीआरटी अभ्यर्थियों को आयोग अध्यक्ष ने दी सलाह। बांग्लादेश के खिलाफ मैच में पानी पिलाते नजर आए विराट कोहली। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। मैट्रिक परीक्षा 2024 के मूल पंजीयन कार्ड में त्रुटि सुधार करें इस दिन तक। अगर आप भी उन छात्रों में आते हैं जिन्होंने Bihar बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2024 के लिए अपना पंजीयन कराया था, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज बोर्ड के द्वारा मूल पंजीयन कार्ड को वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। ऐसे में छात्रों से देखकर उसमें अगर किसी प्रकार की त्रुटि यानी कि गलती पाई जाती है तो वो 20 सितंबर 2023 तक इसमें सुधार कर सकते हैं या करवा सकते हैं। बता दें कि इस संबंध में बोर्ड के द्वारा सभी प्राचार्यों को पत्र लिखकर जानकारी दे दी गई है। मालूम हो कि मूल पंजीयन कार्ड में हुई गलती का सुधार प्राचार्य के माध्यम से किया जाएगा। इसके अलावा वैसे छात्र जिन्होंने अब तक पंजीयन नहीं करवाया है उन्हें पंजीयन कराने का 20 सितंबर तक अंतिम मौका दिया गया है। ऐसे में जिन छात्रों का पंजीयन 20 सितंबर तक होगा उन्हें त्रुटि में सुधार करने का समय 21 सितंबर को मिलेगा। Bihar में बढ़ रहे सड़क हादसों में आएगी कमी। Bihar में सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाया जा सके इसके लिए Bihar सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा जिलों में अधिकारियों को यह लक्ष्य दिया गया है कि वे अब सड़क दुर्घटनाओं में कम से कम 10 प्रतिशत की कमी लाएं और साथ ही इसको लेकर हर माह एक रिपोर्ट तैयार करें जिसमें सड़क दुर्घटनाओं का आंकड़ा और दुर्घटनाएं कम करने के लिए किए गए काम का ब्यौरा उपलब्ध होगा, उसे विभाग को भेजा जाए। इसके अलावा विभाग की ओर से सभी जिलों में चलंत दस्ता बनवाने का निर्देश दिया गया है जो उन सभी इलाकों में जाकर मुआयना करने का काम करेंगे जिन इलाकों में सड़क दुर्घटनाएं अधिक होती हैं, ताकि जांच के बाद जो भी कमी निकले उसे ठीक किया जा सके। वहीं आम लोगों और गाड़ी चालकों को फर्स्ट एड और प्री हॉस्पिटल ट्रीटमेंट देने के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी। इसके साथ ही जिला स्तर पर एक विशेष सलाहकार समिति का गठन किया जाएगा जो सड़क दुर्घटनाओं वाले क्षेत्र के संबंध में अधिकारियों की सहायता करने का काम करेंगे। दस दिन में एक लाख बच्चों के नाम कटे। इन दिनों Bihar में शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इन्हीं फरमानों में से के के पाठक की ओर से दो सितंबर को एक फरमान ये जारी किया गया था कि कई कई दिनों तक स्कूल नहीं आने वाले छात्रों के नामों को स्कूल से काट दिया जाए, जिसके बाद तेरह सितंबर तक स्कूलों से एक लाख एक हजार छियासी बच्चों के नाम को स्कूल से काट दिया गया है। मालूम हो कि सभी वही बच्चे हैं जिनका इसी महीने नामांकन रद्द हुआ। वहीं आगे यह आंकड़ा और भी बढ़ने वाला है। बता दें कि आंकड़ा शिक्षा विभाग को जिलों को मिली रिपोर्ट से सामने आई है। इस रिपोर्ट के आधार पर ही यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि पश्चिम चंपारण और अररिया जिले में सबसे ज्यादा नाम काटे गए हैं। ऐसे में अगर ये बच्चे फिर से पढ़ना चाहते हैं तो उनका नामांकन दोबारा ले लिया जाएगा। इस दौरान अभिभावक से एक ऐसा शपथ पत्र भी लिखवाया जाएगा।
18 सितंबर को Bihar में यहां लगेगा रोजगार मेला। अगर आप भी बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar के बक्सर जिले के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान परिसर स्थित संयुक्त श्रम भवन में Bihar सरकार के श्रम संसाधन विभाग के तत्वावधान तथा जिला नियोजनालय के सहयोग से 18 सितंबर को सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक रोजगार शिविर का आयोजन किया जा रहा है। इस बारे में जिला नियोजन पदाधिकारी अनीश कुमार तिवारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस भर्ती में भाग लेने वाले उम्मीदवारों की आयु सीमा न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष होनी चाहिए। वहीं अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को न्यूनतम दसवीं पास होना अनिवार्य है और इसके साथ ही उम्मीदवार आईटीआई डिप्लोमा योग्यताधारी भी होना चाहिए। इसमें भाग लेने वाले उम्मीदवार आयोजन स्थल पर अपने साथ अपना शैक्षणिक प्रमाण पत्र जैसे आधार कार्ड, बायोडाटा इत्यादि डॉक्यूमेंट्स आदि लेकर जाएं। Bihar नाव हादसा में पांच लोगों के शव बरामद। बीते दिन को Bihar के मुजफ्फरपुर में गायघाट प्रखंड के बेनीबाद ओपी क्षेत्र में बागमती नदी में नाव पलट गई थी, जिससे कि उस नाव पर सवार 30 व्यक्ति डूब गए थे, जिसमें से 20 लोगों की जान तो बचा ली गई थी, लेकिन 10 लोग लापता थे। ऐसे में न्यूज लिखे जाने तक जिलाधिकारी प्रणव कुमार के द्वारा बताया गया कि शुक्रवार को पांच शव बरामद किए गए हैं और बाकी की तलाश जारी है। बता दें कि जिन लोगों के शव को बरामद किया गया है उनमें मोहम्मद नौशाद, महरूम यकूब, राजदेव सहनी, मोहम्मद इस्माइल और एक बच्ची का शव बरामद किया गया है, जिसकी पहचान खबर लिखे जाने तक नहीं हो पाई थी। मालूम हो कि सर्च अभियान में मिले शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। Bihar STET answer key पर आपत्ति दर्ज कराने की आज लास्ट डेट। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो Bihar STET 2023 परीक्षा में शामिल हुए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस परीक्षा को लेकर Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा आंसर की जारी कर दिया गया था। ऐसे में अगर आपने अब तक Bihar STET आंसर की पर अपनी आपत्ति दर्ज नहीं कराई है तो आज का दिन आपके पास यह काम करने के लिए अंतिम दिन है। आपत्ति दर्ज करने के लिए अभ्यर्थियों को ऑफिशियल वेबसाइट BSEBSTET.com पर जा सकते हैं। बता दें कि अभ्यर्थियों को पचास रुपए प्रति आपत्ति के हिसाब से शुल्क भी देना होगा। मालूम हो कि यह आपत्ति शुल्क डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से जमा कराया जा सकता है। मद्य निषेध विभाग के अपर मुख्य सचिव सहित कई अधिकारियों पर लगाया जुर्माना। पटना हाईकोर्ट के जस्टिस पीबी बजंथरी की खंडपीठ के द्वारा शराबबंदी कानून का दुरुपयोग करते हुए एक गोदाम की मालकिन को प्रताड़ित करने के मामले में सुनीता सिंह की याचिका पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा इस मामले पर कड़ी नाराजगी जताई गई। कोर्ट के द्वारा Bihar सरकार के निबंधन एवं मद्य निषेध विभाग के अपर मुख्य सचिव सहित अन्य वरीय अधिकारियों पर पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाया है। इस दौरान कोर्ट के द्वारा टिप्पणी करते हुए कहा गया कि अगर सरकार क्वार्टर के अंदर शराब की एक बोतल पाई जाती है तो क्या सरकार अपने ही क्वार्टर को सील कर देंगे? किस आधार पर अपर मुख्य सचिव के द्वारा मकान को मुक्त करने के लिए 10 लाख रुपए का पेनल्टी लगाया गया? कोर्ट ने कहा कि एक ही जुर्म के लिए कहीं एक लाख रुपए तो कहीं 10 लाख रुपए, ऐसा मनमानापन क्यों?
BPSC टीआरई पीआरटी अभ्यर्थियों को आयोग अध्यक्ष ने दी सलाह। बीते दिन शुक्रवार की शाम को Bihar लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए BPSC TRE PRT document verification को लेकर यह जानकारी दी गई है कि टीआरई 9 से 12 डीवी अब समाप्त हो गया है। जैसा कि आश्वासन दिया गया है कि हम सभी डीवी रिपोर्टों की समीक्षा करेंगे। टीआरई पीआरटी उम्मीदवारों को डीवी से पहले अपने दस्तावेजों को ऑनलाइन सुधारने का अवसर प्रदान किया जाएगा। उन्हें अपने दस्तावेज तैयार रखने चाहिए और किसी राजपत्रित अधिकारी द्वारा उनकी मुहरों के साथ विधिवत सत्यापित किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि टीआरई परिणाम अब अक्टूबर के मध्य तक आने की संभावना है। यह थोड़ी देरी सीटीईटी आदि के लंबित परिणामों, उम्मीदवारों द्वारा अपने ओएमआर में की गई गलतियों जैसे गलत रोल नंबर, गलत श्रृंखला, गलत विषय संयोजन और प्रमाण पत्र को गलत जमा करने के कारण भी है। Bihar के शहरी इलाकों में घर बनाना हुआ महंगा। अगर आप भी राज्य के शहरी इलाकों में घर बनाने की चाह रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि नगर विकास एवं आवास विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुणीश चावला के द्वारा आदेश जारी करते हुए यह जानकारी दी गई है कि राज्य के शहरी इलाकों में भवन निर्माण के लिए परमिट शुल्क में 10 से 12 गुना तक बढ़ोतरी होने वाली है, जिस वजह से अब शहरी इलाकों में घर बनाना महंगा होने वाला है। मालूम हो कि प्रति वर्ग मीटर निर्माण क्षेत्र के आधार पर परमिट फीस निर्धारित की गई है और अब इसे उपभोक्ता मूल्य सूचकांक से जोड़ा गया है, यानी कि अब हर वर्ष उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में जितनी फीसदी की बढ़ोतरी होगी, इसके आधार पर यह शुल्क भी अपने आप बढ़ेगा। बता दें कि आदेश के मुताबिक अब 1 जनवरी 2024 में इसमें बढ़ोतरी होगी। Bihar विधानसभा में 204 नए पदों पर जल्द होगी बहाली। अगर आप भी Bihar विधानसभा में नौकरी करने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बहुत जल्द ही Bihar विधानसभा में assistant junior clerk, data entry operator और ऑफिस असिस्टेंट के 204 पदों के लिए बहाली निकलने वाली है। इसके लिए जल्द ही विधानसभा सचिवालय की तरफ से अधिसूचना जारी किया जाएगा। मालूम हो कि इन पदों के सृजन को लेकर मंजूरी दे दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बहाली का निर्णय विधानसभा के संचालन और बढ़ते कार्यों को देखते हुए किए जाने का निर्णय लिया गया है। मालूम हो कि जिन पदों के लिए मंजूरी दी गई है उसमें एसओ के 4 पद, असिस्टेंट के 20 पद, जूनियर क्लर्क के 20 पद, डाटा एंट्री ऑपरेटर के 40 पद, ऑफिस असिस्टेंट का 40 पद और सुरक्षा गार्ड के 80 नए पद शामिल हैं। इग्नू ने अग्निवीरों के लिए लॉन्च किए 5 बैचलर कोर्सेज। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय खुला विश्वविद्यालय यानी कि इग्नू ने पटना के रीजनल सेंटर के द्वारा अग्निवीरों के लिए 5 नए बैचलर कोर्सेज की शुरुआत की गई है। बता दें कि जिन 5 कोर्स की शुरुआत की गई है उसमें BAAS यानी कि bachelor of arts in applied skills, BAASMSME यानी कि bachelor of arts MSME, BAASTM यानी कि bachelor of arts tourism management, BCOMAS bachelor of arts in applied skills और BSCAS यानी कि bachelor of science in applied skills शामिल है। वहीं इसके अलावा इग्नू के द्वारा 10 और नए पाठ्यक्रम की शुरुआत की गई है, जिसमें सर्टिफिकेट से लेकर डिग्री प्रोग्राम तक शामिल है।
प्रवेशोत्तर छात्रवृत्ति योजना 2023 के तहत ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि बढ़ी। शैक्षणिक वर्ष 2023-24 में Bihar के सरकारी तथा गैर सरकारी संस्थानों में पढ़ रहे छात्र छात्राओं के लिए अच्छी खबर है। दरअसल मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग प्रवेशोत्तर छात्रवृत्ति योजना 2023 के तहत ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि को बढ़ा दिया गया है। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तिथि को बढ़ाकर 30 नवंबर 2023 कर दिया गया है। ऐसे में वे उम्मीदवार जिन्होंने अब तक आवेदन नहीं किया है, वे पीएमएस पोर्टल की आधिकारिक website H T T P colon slash slash P M S online dot B I H dot N I C dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना का लाभ लेने के लिए कुछ योग्यता भी निर्धारित किया गया है, जिसके तहत आवेदक Bihar राज्य का स्थायी निवासी होना चाहिए। इसके अलावा आवेदक पिछड़ा वर्ग अथवा अत्यंत पिछड़ा वर्ग से संबंध रखता हो, स्वयं की आय सहित माता पिता अभिभावक की वार्षिक आय तीन लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए और आवेदक राज्य के अंदर अवस्थित सरकारी संस्थानों, मान्यता प्राप्त गैर सरकारी संस्थानों में प्रवेशोत्तर पाठ्यक्रम में अध्ययनरत हो। सीएम नीतीश को मिला श्रीलंका आने का निमंत्रण। आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अपने एक अन्य मार्ग स्थित संकल्प में श्रीलंका के उच्चायुक्त अशोक मिलिंडा मोरागोडा से मुलाकात की गई। उनकी यह मुलाकात शिष्टाचार मुलाकात रही। इस दौरान सीएम नीतीश और श्रीलंका के उच्चायुक्त अशोक मिलिंडा मोरागोडा के बीच कई विषयों पर चर्चा हुई। सीएम नीतीश ने श्रीलंका के उच्चायुक्त अशोक मिलिंडा मोरागोडा को मुख्यमंत्री आवास परिसर स्थित बोधि वृक्ष के दर्शन करवाए और उससे जुड़ी जानकारी दी। इसके साथ ही सीएम नीतीश के द्वारा अधिकारियों को निर्देश दिया गया कि श्रीलंका के उच्चायुक्त अशोक मिलिंडा मोरागोडा को Bihar की राजधानी पटना स्थित बुद्ध स्मृति पार्क का, का भी भ्रमण करवाया जाए। इस दौरान सीएम नीतीश ने श्रीलंका के उच्चायुक्त अशोक मिलिंडा मोरागोडा को अंगवस्त्र एवं प्रतीक चिन्ह भेंट कर सम्मानित किया, तो वहीं श्रीलंका के उच्चायुक्त के द्वारा सीएम नीतीश को श्रीलंका आने का निमंत्रण दिया गया। बांग्लादेश के खिलाफ मैच में पानी पिलाते नजर आए विराट कोहली। बीते दिन कोलंबो के आर प्रेमदासा स्टेडियम पर भारत और पाकिस्तान के बीच खेले गए मैच में टीम इंडिया के द्वारा टॉस जीतते हुए पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया गया। हालांकि बीते दिन हुए इस मैच में भारत की टीम बांग्लादेश की टीम से छह रनों से हार गई, लेकिन team India Asia cup final 2023 के लिए क्वालिफाई कर चुकी है, जिसमें इनकी भिड़ंत श्रीलंका से होने वाली है। बता दें कि बीते दिन हुए इस मैच में भारतीय टीम के पूर्व कप्तान विराट कोहली को आराम दिया गया था। ऐसे में वे इस मैच के दौरान खिलाड़ियों को पानी पिलाते नजर आए। मालूम हो कि उनके इस अंदाज को देखकर हर कोई उनकी तारीफ कर रहा है। बता दें कि पारी के चौथे ओवर में विराट वाटर बॉय बनकर मैदान पर उतरे, जिसमें वे काफी उत्साहित दिख रहे थे। उन्होंने खिलाड़ियों को मजाकिया अंदाज में पानी दिया। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, अमित कुमार, उमेश ऋषिदेव, नोनू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, कुश कुमार यादव, रंगीला भान प्रकाश, राजकिशोर महतो, मोहम्मद फहीम, पंकज कुमार पाल, मोहम्मद सकीर हुसैन, बाबूलाल मरांडी। इस-, इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार लंबे समय से स्कूलों में अनुपस्थित छात्रों के नाम काटने का फैसला सही है या गलत? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।